जब आप कभी ज़मीन खरीदने जाएँगे तो उस ज़मीन में दो चीज़ें होती हैं। ज़मीन दो टाइप से होती है। ज़मीन का मालिकाना हक किसके पास है और उस ज़मीन पर सरकार को टैक्स कौन दे रहा है? दो चीज़ें अलग अलग होती है। तो ज़मीन पर मालिक कौन है? ज़मीन का मालिक कौन है? और दूसरा, ज़मीन पर टैक्स देने वाला कौन है? टैक्स देने वाला कौन है? ये दोनों एक मालिक के बराबर ट्रीट होते हैं। तो सबसे पहले जब आप ज़मीन खरीदने जाते हैं तो आपको कराना होता है रजिस्ट्री। क्या कराना पड़ती है? रजिस्ट्री, जिसे कहते हैं लिखाई। लोग सुनते हैं ना क्या लिखाइए लग गई एक लाख हो। सुने, क्या लग गया रजिस्ट्री? जिसके नाम पे रजिस्ट्री हो गया, मालिक वही हो गया। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? लेकिन मान के चलिए हम अपनी ज़मीन किसी व्यक्ति को बेचे, जब तक हम उसे नहीं बेचे थे तब तक इस ज़मीन का भूमि कर, लैंड टैक्स कौन दे रहा था? हम दे रहे थे। टैक्स का डिपार्टमेंट अलग है और मालिक वाला का डिपार्टमेंट अलग है। समझ आया कि नहीं आ गया? ज़मीन का मान के चलिए हम हम ज़मीन पर पहले क्या दे रहे थे? टैक्स। तो हम ज़मीन पर टैक्स भी दे रहे थे और ज़मीन का मालिकाना हक भी मेरे पास था। हम किसी से वो ज़मीन बेच दिए तो हम उसको क्या लिख दिए? रजिस्ट्री कर दिए। तो हमने उसको केवल क्या दिया है? मालिकाना हक। लेकिन अभी भी टैक्स कौन दे रहा है? हम ही दे रहे हैं। हम ही दे रहे हैं कि नहीं टैक्स? तो टैक्स वाले डिपार्टमेंट में ज़मीन के मालिक कौन हो गए? हम। अब मालिकाना हक में वो हो गया जिसे बेचे हैं। तो ऐसा ऐसा बकलोल होता है सब, जो जमीनिया रजिस्ट्री करा के सूझ जाता है। नहीं, आपको अब टैक्स डिपार्टमेंट में आना पड़ेगा और रेवेन्यू डिपार्टमेंट यानी टैक्स डिपार्टमेंट में कहना पड़ेगा कि हमारे नाम को क्या कीजिए? दाखिल कीजिए और उसके नाम को क्या कीजिए? खारिज कीजिए। क्या कीजिए? खारिज कीजिए। तो आपको ज़मीन रजिस्ट्री कराने के बाद क्या करना पड़ेगा? दाखिल खारिज। अपना नाम दाखिल और उसका नाम खारिज। इसे कहते हैं मोटेशन। क्या कहेंगे? मोटेशन। तो जिसके पास मोटेशन, टैक्स का अधिकार उसी का। तो एक बात बताइए, हम कोई ज़मीन रजिस्ट्री करा लिए, हम मोटेशन नहीं कराए तो क्या पूरी तरह से ज़मीन मेरी हो जाएगी? हाँ नहीं। रजिस्ट्री के बाद हमें क्या कराना पड़ता है? मोटेशन। तो मोटेशन जो होता है 21 वर्किंग डेज़ में हो जाता था। पहले कितना मिनट लगता था? 21 वर्किंग डेज़। तो उसमें सोचा सैटरडे संडे छुट्टी जोड़ के 40 दिन हो जाता था। 21 वर्किंग डेज़ में छुट्टी का समय नहीं आता है। समझा रहा है कि नहीं आ रहा है? तो अभी क्या है, अभी ऑनलाइन तुरंत हो जाता है। इधर कमरे में आप क्या कराइए, रजिस्ट्री, और बगल के कमरे में क्या करा लिए, मोटेशन। यानी यहाँ लिखा लीजिए, ज़मीन लिखाई और उधर में दाखिल खारिज। ये सुने होंगे कि नहीं आप लोग दाखिल कर? लाइव वाले भी सब लोग सुने होंगे? लाइव वाले जिनका नहीं चल रहा है बैक होके आ जाइए। तो आप बताइए, ज़मीन की केवल रजिस्ट्री कराएँगे कि दाखिल खारिज? हाँ, दोनों कराना पड़ता है, तभी आप पूरी तरह से उसके क्या बन पाते हैं, मालिक बन पाते हैं। अब एक बार क्या हुआ समझिए ध्यान से।
एक आदमी <clears throat> ज़मीन खरीदा और वो ज़मीन का दलाली करता था, खरीद के बेचता था। तो ज़मीन खरीद लिया वो दस लाख में। कितना में? दस लाख में। सोचा कि इसे हम पाँच साल बेच, बाद बेचेंगे तो पंद्रह लाख में तो अमूमन बेच देंगे। तो ज़मीन खरीदा कितना में? दस लाख में। पाँच साल बाद बेचने गया तो पंद्रह लाख रुपया उसका मिल रहा था। लेकिन इस पाँच साल के दौरान उसने क्या नहीं कराया था? दाखिल खारिज। और जिस व्यक्ति ने ज़मीन बेच दिया था, क्या वो टैक्स देगा अब? नहीं। तो इसका ज़मीन का टैक्स कितने सालों से बाकी था? पाँच सालों से। कितने सालों से? पाँच सालों से। समझ में आ गया नहीं आ गया? अब वो ज़मीन बेचने गया पंद्रह लाख रुपया में तो सब लोग रेडी थे, लेकिन कोई ज़मीन ही नहीं खरीद रहा था उसका। सब भाग जा रहे थे। क्यों? क्योंकि जब कभी भी कोई आदमी ज़मीन खरीदने जाता है तो उसका कागज़ कितने जगह चेक कराता है? दो जगह। कि मालिकाना हक किसके पास है और मोटेशन यानी दाखिल खारिज किसके नाम पे। उस ससुरे ज़मीन में उनको रहना नहीं था, बेचने के लिए खरीदे थे, रजिस्ट्री हो गया। पाँच साल बाद बेचने जा रहे हैं, पंद्रह लाख मिल तो। ये यहाँ पे पाँच साल का टैक्स से बचा हुआ है। तो पाँच साल का टैक्स ज़्यादा नहीं होता है, पच्चीस तीस हज़ार होता है, बहुत ज़्यादा। सरकार बहुत कम टैक्स लेती है, आपके घर पे खूब ले, आपके खेत पे सौ पचास रुपया टैक्स लेती होगी। कितना रुपया लेती है? सौ किसी पे पचास, जितना बड़ा खेत है, घर रहेगा तो तीन चार सौ रुपया लेगी, बिल्डिंग रहेगा तो पाँच छह हज़ार लेगी। तो फिर आपको क्या करना पड़ता है, उस पाँच साल का टैक्स जोड़िए, अमूमन पाँच छह हज़ार रुपया, और फिर एक के बार में उस टैक्स को दीजिए, उस पर फाइन दीजिए, तब सरकार कहेगी हाँ अब मेरा पेट भरा है, अब तुम्हारे नाम पर हम क्या करेंगे, मोटेशन करेंगे। पहले मोटेशन नहीं, पहले क्या दीजिए, पाँच साल से अपने काहे नहीं उसकी क्या कराई थी, दाखिल करें। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? किसी को कोई दिक्कत नहीं है? आगे बढ़े। हाँ बड़ा भाई, अपने पैसा से हम खरीदे, मेरा मर्ज़ी, कोई भी खरीदे, जो अपने पैसा से खरीदा है उसका मर्ज़ी, अपने बेटा को देगा, बेटी को देगा कि साली को लिख दे, कोई दिक्कत। कबो कबो सालियों को लिख देता है सब, कोनो कोनो फंस जाती है तो लिखवा लेती है सब। आप लोग को पता ही होगा, पता सबको रहता है, हम बोल देते हैं तो तुम लोग कहता है कि हम बोल देते, पता सबको रहता है, लड़की सबको भी पता रहता है। देखिए, इनका कहना है कि किसी जमीन का रेट एक लाख रुपया है सरकारी, सरकारी कितना रुपया है? एक लाख। तो इनका कहना है कि हम पांच लाख में अगर खरीद लेते हैं तो दो चीजें ध्यान से, इनका कहना है कि सरकार देखेगी पांच लाख में बेचा रहा है तो सरकार भी अपना वैल्यूएशन बढ़ाएगी कि नहीं बढ़ाएगी? नहीं। सरकार का एक नियम कानून है, क्योंकि सरकार देखा देखी वैल्यूएशन बढ़ा दी और कल को सरकारें को वहां सड़क बनाना पड़ा तो जमीनिया सरकार भी अपने बढ़ल के रेट पे खरीदेगी। इसलिए सरकार कहती है बाढ़ में जाओ ससुरा, बेचने वाला तो अपने बढ़ा के बेच ही रहा है, हमको तो जितना में बेचेगा उसका क्या मिलेगा, दस परसेंट। सरकार बैल है, यूपीएससी वाला जाता है सब। <laughs> समझा गया कि नहीं आ गया? एसएससी रेलवे वाला जाता है सब। अरे बेचारा है पांच लाख, वैल्यूएशन बढ़ा लो, आपको जब अपन खरीदने होगा सरकार मर जाएगी, क्योंकि सरकार तनी मनी जमीन थोड़े खरीदती है। अब आप खुद सोचिए, पटना से दिल्ली तक सड़क बनाना है, कितना जमीन खरीदना होगा?
अथा ज़मीन देखा देखी तू दो गो तीन गो प्लॉट के हिसाब से अगर वैल्यूएशन बढ़ा दिया तो सरकारें बिक जाएगी। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आगे बढ़े? समझ गए सर, अब ज़मीन लिखा लेंगे। चलो।